फ्रेंड्स, यहाँ पर हम डे सिक्स में सीखेंगे कि डे सिक्स में इसके पिछले वाले ट्यूटोरियल हमने सीखा था कि कैसे उन्नीस सौ में रिलेटेड कोई भी घटना हुई हो हम उसको कैसे आसानी से याद कर सकते हैं। लेकिन इस ट्यूटोरियल में हम लोग सीखेंगे कि 1900 के अलावा किसी भी सन में कोई भी घटना हुई हो उसको बहुत आसानी से, बहुत सरल तरीके से आप याद कर सकते हैं बिना कोई injecting any extra pressure on your mind. मतलब अपने दिमाग पर कुछ बहुत भी ज़्यादा प्रेशर लगाने से पहले ही आप उसे बहुत आसानी से याद कर लेंगे। तो you will see here what tactics we adopt, मतलब हम कौन सा तरीका अपनाते हैं उसको हम देखेंगे। तो सबसे पहले कि आपको टेबल याद होना चाहिए जो मैंने एक से जीरो तक के लिए लिखा था, जैसे one two three four five six seven eight nine zero के लिए जो मैंने एक टेबल बनाई थी, जैसे वन के लिए टी और डी लिखते हैं, टू के लिए एन, थ्री के लिए एम और फोर के लिए आर और फाइव के लिए एल, सिक्स के लिए J, C H, C double H और सेवन के लिए के लिखते हैं, एट के लिए वी और एफ लिखते हैं, नाइन के लिए पी और बी लिखते हैं और जीरो के लिए एस लिखते हैं। ये टेबल आपको आसानी से याद होनी चाहिए, ऊपर भी ऑन the टंग, मतलब कि बहुत आपको ये तुरंत इसके बारे में कुछ सोचना नहीं है। जैसे ही ये सब नंबर्स हैं आपके माइंड में तुरंत आपको याद की हुई चीज़ें स्ट्राइक कर देनी चाहिए, क्योंकि इसका बहुत ही ज़्यादा वाइडली यूज है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि अब यहाँ पर हम लोग वाइडली देखेंगे कि जिस भी सन में जो घटना हुई थी, मान लीजिए ले लेते हैं, जैसे उन्नीस सौ इक्कीस ले लेते हैं, तो उन्नीस सौ इक्कीस में मान लीजिए कि हम लोग कहेंगे कि उन्नीस सौ एक में H B T I, H B T I Kanpur, Kanpur बना था, H B T I Kanpur. इसी तरह मान लीजिए कि उन्नीस सौ इक्कीस में लाल किला बना था, लाल किला किस सन में कौन सी चीज़ बनी है, मैं हाँ यहाँ पर हम लोग उसको याद करेंगे। इसी तरह मान लीजिए अट्ठारह सौ सतहत्तर, अट्ठारह सौ सतहत्तर में विश्वनाथ मंदिर बना था, मान लीजिए विश्वनाथ मंदिर। और मान लीजिए कि सत्रह सौ चालीस में आपका बना था, जीटी रोड बनी थी, कुछ भी आप लिख लीजिए। मान लीजिए कि सत्रह सौ ग्यारह में पेरिस का एफिल टावर बना था, एफिल टावर, पेरिस का एफिल टावर, ठीक है। उसी तरह मान लीजिए कि आप लोग लिख सकते हैं, कुछ भी ले लीजिए, जैसे कि मान लीजिए सोलह सौ, सोलह सौ चौवन ही ले लेते हैं। सोलह सौ चौवन में जैसे मान लीजिए कि आ, लाल आ, india गेट बना था, india गेट लिखते हैं यहाँ पर इस बार, ठीक। इसी तो मान लीजिए कि सत पंद्रह सौ लेते हैं, पंद्रह सौ पंद्रह सौ छब्बीस ले लेते हैं। पंद्रह सौ छब्बीस में जैसे कि मान लीजिए आपका क्या बना था, क्या चीज़ लिया जाए, जैसे कि पंद्रह सौ छब्बीस में नई दिल्ली लिख लेते हैं, जैसे कि पंद्रह सौ छब्बीस में नई दिल्ली का विकास हुआ था, इस तरह से। इसी तरह मान लीजिए कि चौदह सौ है, चौदह सौ इक्कीस ले लेते हैं। चौदह सौ इक्कीस में चौदह सौ इक्कीस में गंगा ब्रिज बना था। कुछ भी आप ले लीजिए, यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पर लिखा जा रहा है। इसी तरह मान लीजिए कि तेरह सौ ले लीजिए, तेरह सौ तेरह सौ तेरह सौ तिरपन ले लेते हैं। तो तेरह सौ तिरपन में आप लिख सकते हैं कि हवाई जहाज़ लिख सकते हैं, हवाई जहाज़ हवाई जहाज़। इसी तरह मान लीजिए कि बारह सौ तिरपन, तो बारह सौ तिरपन में मान लीजिए उस समय आपका ये बना था, पंखा बना था, पंखा, पंखा ही लिख लेते हैं। तो देखिए इतनी सारी चीज़ें हैं, अब आपको इतनी सारी चीज़ों को याद करना है तो आप इसको कैसे याद करेंगे। ये जैसे कि ये सन हो गई और ये ईयर वाइज इंसिडेंट है दैट इज़ ऑकरिंग, मतलब कि ये सन हो गया, किस मतलब ईयर हो गई, इसको लिख ही देता हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना करें। ये ईयर है, ये ईयर है और ये क्या है, इंसिडेंट है, मतलब इस, इस सन में इस तरह की चीज़ें हुई थी, यहाँ पर मतलब इस सन में इस तरह की चीज़ें बनी थी। यहाँ पर ईयर है और ये है इंसिडेंट, इंसिडेंट सब एक ही टेबल में है। तो यहाँ पर आप इसको कैसे याद करेंगे, कहने का मतलब यह है कि पिछले वर्ड में तो केवल दो, दो ही चेंज कर रहे थे, यहाँ पर मैंने दो बार उन्नीस सौ इक्कीस लिख दिया है, मतलब उन्नीस सौ इक्कीस में एस बी डी I Kanpur बना था, उन्नीस सौ इक्कीस में लाल किला बना था। तो ठीक है, कोई इससे दिक्कत नहीं है, क्योंकि एक सन में दो दो सारी चीज़ें भी बन सकती हैं। तो यहाँ पर हम अब देखेंगे कि ये, हाँ, और जैसे कि आपको इससे पिछले वाले ट्यूटोरियल में, जैसे डे फाइव के ट्यूटोरियल में यह था कि कल पीछे लास्ट के दो ही डिजिट आपको चेंज कर रहे थे, लेकिन इस ट्यूटोरियल में हम लोग देख रहे हैं कि इस तीन केवल, केवल ये पीछे का मतलब एक ही केवल सब में कॉमन है, लेकिन ये तीनों नंबर्स बदल रहे हैं, कहीं पर कुछ है तो कहीं पर कुछ है।
तो जो चीज़ कॉमन है, मतलब जो एक कॉमन है इसको तो छोड़ देते हैं, मतलब ये तो मान ही लिया गया कि हर जगह एक तो ही है, लेकिन हर जगह जहाँ पर तीन बदल रही है, ये तीनों डिजिट, ये तीनों डिजिट बदल रहे हैं, तो इन बदले हुए डिजिटों को लिए कोई उपाय सोचेंगे। अब नौ सौ इक्कीस, नौ आठ सौ सतहत्तर, सात सौ चालीस, seven hundred eleven, six hundred fifty four, five hundred twenty six, four hundred twenty one and three hundred fifty three, इस तरह की चीज़ों का कोई इमेज नहीं है, तो हम इनको पहले इमेज बना देंगे। चूँकि हमने प्रैक्टिस ज़्यादा किया है, आप लोग को भी इतना प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए कि तुरंत आप चीज़ें बना सकें और तुरंत जल्दी जल्दी बिना समय गंवाए, क्योंकि बनाने जाएंगे इसको फिर याद, फिर इसको जोड़ने जाएंगे तब तो बहुत समय ले लेगा। इसलिए इतनी प्रैक्टिस होनी चाहिए, हो जानी चाहिए कि आपको 11 से लेके अब पूरे nine hundred, nine hundred ninety nine तक आपको पूरे मतलब याद हो जाना चाहिए, तो इतनी प्रैक्टिस हो जानी चाहिए। तो नौ सौ इक्कीस को हम लोग पेंट लिख सकते हैं, इसको भी पेंट लिख सकते हैं। एट सेवन सेवन यहाँ पर वी है और यहाँ पर के लेते हैं, सेवन को के के, तो वी के के, वी के के से विक्की वर्ड बन जाएगा। हिंदी में भी विक्की लिख सकते हैं आप, इंग्लिश में भी विक्की लिख सकते हैं। और सेवन फोर जीरो सेवन से के, आर से र, जीरो से यस, क्रिस बन जाएगा, क्रिस, क्रिस। क्रिस में देखिएगा यहाँ क और इसको र लेंगे और इसको स, ये मात्रा उतरा का कुछ नहीं मतलब होता है, जैसा हमने पहले ही बता दिया था। और इसको, इसको किट्टी लिख सकते हैं, किट्टी हिंदी में ही लिख देता हूँ। सेवन का मतलब क से है और वन का मतलब टी से, वन का मतलब टी से। हिंदी में इसको ट ट भी कह सकते हैं या कभी त त भी कहते हैं। तो ट लिखे चाहे त लिखे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर किट्टी इंग्लिश में लिख सकते हैं, के I double T Y, या, या ऐसे लिख सकते हैं। सिक्स चौ छः से चौवन को आप जेलर लिख सकते हैं, जेलर, जेलर हिंदी में लिख दिया मैंने। Six for J, five for L and four for X, J I L O R, jailer. So अब जेलर मैंने यहाँ हिंदी में लिख दिया है। यहाँ पाँच सौ छब्बीस है तो पाँच को एल लिख सकते हैं, टू को एन लिख सकते हैं और सिक्स को सी एच लिख सकते हैं। हिंदी में बोले तो इसको ल लिख सकते हैं, इसको न, इसको च, तो लंच नहीं होगा कोई वर्ड, लंच होगा, आधा न यूज करेंगे और आधा न यूज करने के बजाय अगर यहाँ पर बिंदु लिख दिया जाए वो भी न का ही काम करेगा, तो लंच। इसी तरह चार सौ इक्कीस से हम लोग रेंट लिखेंगे, रेंट मतलब किराया होता है। Four for R, four for R, two for N और वन फॉर टी। और इस ई का मतलब तो केवल हेल्पिंग वर्ड बनाने के लिए किया गया, उसका कोनो काम नहीं है। थ्री फाइव थ्री, थ्री से यम, फाइव से एल, थ्री से यम, तो मलयालम, मल नहीं, मलयालम नहीं, मलयालम सही वर्ड नहीं बनेगा क्योंकि इसमें चार वर्ड आ जाएंगे, मलयालम सही वर्ड नहीं बनेगा। तो इसको देखते हैं, म ल म ल म, तो म ल म बनाए तो मलहम लिख सकते हैं, मलहम हिंदी वर्ड है। और यह का यहाँ कोई मत, मतलब नहीं है, केवल हेल्पिंग वर्ड की तरह यूज हो किया गया है। उसी तरह उसी तरह टू फाइव थ्री, टू को एन लिख सकते हैं, फाइव को यल, थ्री को यम, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं नीलम। यहाँ पर एन, यल और यम ही काम का वर्ड है जिसको की वर्ड कहेंगे, और डबल ई और ए ये सब तो फालतू का वर्ड है, केवल इसका यूज वर्ड बनाने में किया गया है। हिंदी में भी आप नीलम लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जगह है इसलिए हमने लिख दिया नीलम। बस आप अब देखिएगा, आप ये आपकी तीन चीज़ें जो बदल रही हैं इनको आप याद कर लेंगे। अब 921 को एच बी टी I Kanpur से जोड़ने के बजाय आपको जोड़ना है पेंट को कानपुर से जोड़ना है। उसी तरह पेंट को आपको लाल किला से जोड़ना है। 877 को विश्वनाथ मंदिर से जोड़ने के बजाय आपको बिक्की को, को विश्वनाथ मंदिर से जोड़ना है। क्रिस को जीटी रोड से जोड़, सॉरी 740 को जीटी रोड से जोड़ने के बजाय आपको क्रिस को जीटी रोड से जोड़ना है। और इसी तरह से हैं सब ढेर सारी चीज़ें हैं। तो हम लोग पेंट को एच बी टी I Kanpur से जोड़ेंगे। एक वर्ड मैंने बताया था कि आई, मतलब आप खुद को इस्तेमाल कर लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। मतलब जो भी आप अपने चीज़ें सोचते हैं ज़्यादातर अपने बारे में ही सोचते हैं। मतलब या आप देखेंगे कि ज़्यादातर चीज़ें वही आप सोचते हैं जो आपसे घटी हुई होती हैं या आपके अगल बगल ही घूमती हैं। ऐसे आप बाज़ार के बारे में सोच रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि आप वहाँ पर शामिल नहीं हैं, आप कहीं ना कहीं किसी कोने में आप बाज़ार में के बारे में सोच रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं इधर उधर आप, आपका इमेज भी ज़रूर वहाँ होगा। इसी तरह मान लीजिए कि आप किसी भी चीज़ के बारे में सोचेंगे, जैसे पानी के बारे में सोचेंगे तो आप उससे कहीं ना कहीं जुटे होंगे। आप ऐसे सोच रहे होंगे कि जैसे कि पानी को मैं छू रहा हूँ, पानी बह रही है, पानी में नहा रहा हूँ, तो आप कहाँ वही कहाँ शामिल होंगे। तो कहने का मतलब आई बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। अगर आप आई को शामिल करते हुए जोड़ेंगे तो आपको चीज़ें आसानी से याद हो जाएंगी। कहने का मतलब ये है कि कुछ भी चीज़ें आप फील करते हैं, चाहे खाना खाते हैं चाहे खेलते हैं, तो आप वहाँ पर अपने बारे में ही फील करते हैं। दस लोग के साथ आप शामिल हैं तो वहाँ दस लोग के साथ मतलब आपने बात की है या बात कर रहे हैं मानसिक तौर पर ही, जिसको इंग्लिश में इनर टॉक कहा जाता है, तब पर भी आप सोच रहे हैं, वहाँ पर आप शामिल हैं, तो अपने आप को वहाँ पर शामिल करिए हुए आप अच्छा फील करते हैं। तो यहाँ पर उसी चीज़ का हम लोग यूज अपनी याददाश्त बढ़ाने में करेंगे और इस टेक्नोलॉजी को हम लोग उस जो हमारी दिमाग की सोच होती है उसी सोच का फ़ायदा उठाते हुए हम लोग यहाँ पर चीज़ों को याद करेंगे। तो पेंट को हम लोग एच बी टी I Kanpur से जोड़ेंगे। तो आप इस तरह सोचेंगे, आई का यूज करेंगे, जैसे कि मैं पेंट कर रहा हूँ एच बी टी I Kanpur का, तो फिर यहाँ पर क्या मैं पेंट कर रहा हूँ लाल किले का, और इसी तरह मैं मैं विश्वनाथ मंदिर बिक्की के साथ गया, मैं जीटी रोड पर क्रिस से मिला, मैं एफिल टावर पर किट्टी को चढ़ा रहा हूँ। तो इस तरह से आप सोचेंगे। याद रखिएगा पहले आपको घटना देखनी है, ऐसा नहीं कि पहले ही सन आप याद कर लेंगे। आपको ये पूछा जाता है कि इस इस घटना, यह घटना कौन सी सन में हुई थी, तो ऐसे ही पूछा जाता है। यानी कि सन से घटना को मत याद कीजिए, इससे इसको याद कर लीजिए। मतलब लाल किला को पेंट किया जा रहा है, मैं H B T I Kanpur को पेंट कर रहा हूँ, मैं लाल किला को पेंट कर रहा हूँ। ऐसा मत याद करिए कि मैं पेंट कर रहा हूँ H B T I Kanpur का, मैं पेंट कर रहा हूँ लाल किले का, मैं बिक्की के साथ विश्वनाथ मंदिर गया। होता है यूँ कि जैसे ही आप कहेंगे मैं पेंट कर रहा हूँ H B T I Kanpur का, तो मतलब पेंट से रिलेटेड, मतलब पेंट का मतलब उन्नीस सौ इक्कीस से रिलेटेड तो बहुत सारी घटनाएँ हुई होंगी ना, असंख्य घटनाएँ। तो अब कैसे जैसे पेंट का आप कई चीज़ों से आप जुड़े रहे होंगे, इससे पहले आपने याद किया होगा जो चीज़, उसको भी आपने बहुत सारी चीज़ें जोड़ा होगा, तो क्या होगा उस सारी चीज़ें चली आएंगी। लेकिन जब से आप H B T I Kanpur बोलेंगे तो उसमें केवल पेंट ही आएगा, लेकिन केवल पेंट बोलेंगे तो इससे पहले भी आपने मेमोरी का यूज़ किया होगा, पेंट को कभी आपने बस्ते से जोड़ा होगा तो कभी स्कूल से, तो जैसे ही पेंट बोलेंगे तो आपके दिमाग में ढेर सारी चीज़ें वो चली आएंगी स्कैन, तो फिर आपको स्कैन करना पड़ेगा, स्कैन कर हो सकता है आपने सही रिजल्ट ना दें। लेकिन जब इधर से राइट हैंड से मतलब H B T I Kanpur से इधर जाएंगे याद करते हुए तो आपको आसानी से वो ढूंढ लेंगे, आपको कोई परेशानी नहीं होगा, क्योंकि दिमाग भी लाइब्रेरी की तरह है, अगर आप इसको सही ढंग से इस्तेमाल करेंगे तो आसानी से तुरंत चीज़ों को पा लेंगे। तो H B T I Kanpur को मैंने H B T I Kanpur को मैं H B T I Kanpur को पेंट कर रहा हूँ, मैंने लाल किला को पेंट किया, विश्वनाथ मंदिर में मैं बिक्की से मिला, जीटी रोड पर मैं क्रिस से मिला, और एफिल टावर पर मैं किट्टी को चढ़ा रहा हूँ या किट्टी के साथ चढ़ रहा हूँ, कुछ भी इमेजिन कर लीजिए। india गेट पर मैं एक जेलर से बात कर रहा था या india गेट पर मैं एक जेलर से मिला। न्यू दिल्ली में जाकर मैंने खूब लंच किया। गंगा ब्रिज पर मैं रेंट लेना चाहता हूँ या गंगा ब्रिज को मैं रेंट में लेना चाहता हूँ या गंगा ब्रिज पर मैं रेंट का कमरा बनवाना चाहता हूँ, कुछ भी कर लीजिए। हवाई जहाज़ में मलहम फ्री मिल रहे हैं या मैं हवाई जहाज़ में हवाई जहाज़ में मलहम मैं फ्री बांट रहा हूँ। अब जैसे अगर पंखा पंखे चलाकर मैं नीलम को हवा दे रहा हूँ, या इमेजिन करेंगे कि पंखा चलाकर या मैं पंखा खरीद कर नीलम को दे रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए हर जगह मैंने आई को जोड़ा है, हर जगह मैं खुद हूँ, कहीं ना कहीं मैं शामिल हूँ। और दूसरी बात है मैं इधर से इधर को जोड़ रहा हूँ, मतलब I mean associating from this side to this side, ताकि एक जोड़ने का भी एक मतलब ढंग से जोड़ा जाए तो चीज़ें सही रहती हैं। अब चूँकि आपको मैं बता चुका हूँ कि आपको इधर से इधर जोड़ना है ताकि आपको सन याद रहे सही से।
तो इस तरह से आप याद कर लेंगे। तो आप देखेंगे जैसे ही आपको एच बी टी आई कानपुर बोलेंगे, आप खुद बोल कर देखिए अपने दिमाग में ही एक बार आंख बंद कर लीजिए और खुद बोल कर एहसास कीजिए। आप एच बी टी आई कानपुर बोलते हैं तो आप ऐसा फील करते हैं कि नहीं कि आप एच बी टी आई कानपुर को मैं पेंट कर रहा हूँ, ऐसा वर्ड आपके दिमाग में जरूर जाएगा। उसी तरह जैसे ही आप लाल किला बोलेंगे तो लाल किला को तो मैं पेंट कर रहा था। उसी तरह विश्वनाथ मंदिर को आप जैसे ही बोलेंगे अपने दिमाग में, आंखें बंद किए रहिए, आप कल बोलते रहिए। अगर एक बार आप देख लीजिए वर्ड्स को, फिर आंखें बंद करके सोच लीजिए, वो आप दिमाग खुद ही सोच लेगा, आपको सोचने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। विश्वनाथ मंदिर जैसे ही आप बोलेंगे तैसे ही आपको बिक्की की याद आएगी, ओ मैं विश्वनाथ मंदिर के साथ बिक्की के, मैं विश्वनाथ मंदिर में बिक्की के साथ गया था, या मैं विश्वनाथ मंदिर में बिक्की से मिला था, ऐसा कुछ आएगा। उसी तरह जीटी रोड की बात जब करेंगे तो वो जीटी रोड पर मैं तो क्रिस से मिला था। और इसी तरह एफिल टावर को याद करें, वो एफिल टावर अपने मैं किट्टी को चढ़ा रहा था। तो india गेट की जैसे ही बात करेंगे तो india गेट पर आपको देखो मैं जेलर से मिला था, वो मतलब वो कपड़ा पहने हुआ था यूनिफॉर्म वाला, जो जेलर का जो यूनिफॉर्म होता है उसको पहने हुआ था, वो मिला था। न्यू दिल्ली पर इसे बोलेगा तो मैंने वो न्यू दिल्ली में जाकर मैंने खूब लंच किया था। गंगा ब्रिज की बात आएगी तो आपको रेंट की याद आएगी, वो गंगा ब्रिज को मैं रेंट में लेना चाहता था, या मैं वहाँ पर रेंट का वो तो कमरा बनवाना चाहता था। हवाई जहाज़ की याद आएगी तो तुमको आपको याद है कि हवाई जहाज़ में मैं तो मलहम बांट रहा था, या मैंने हवाई जहाज़ में मलहम फ्री बांटते हुए देखा था। इसी तरह है पंखा को पंखा बोलेंगे तो आपको नीलम की याद आएगी। तो इसी तरह है just remind based on the just reminding process, and this technology will, will definitely work when you will adopt it, uh, by the was just a simple method, and when you will just make some few practice and you will get a better command over this. मतलब आप जिस पर कुछ अच्छा ही कमांड, मतलब थोड़ा सा भी प्रैक्टिस कर लेंगे आप बहुत ज़्यादा कमांड हो जाएगा। उसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बस केवल दिमाग में जो सारी चीज़ें अपने मन से चलती रहती है उन्हीं अपने मन की चीज़ों को एक सही डायरेक्शन देकर आपको चीज़ों को याद रख करना है। याद रखिएगा फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, मतलब ये आपको सिविल सर्विस से लेकर कोई भी एग्जाम आपको याद करने में बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि अभी ये बेसिक लेवल पे जानकारी चली है, अभी एडवांस लेवल पर भी आपको ऐसे बहुत सारी चीज़ें बताई जाएंगी। सन के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें रहती है, या सन नंबर्स के इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें रहती है जो आपको भी याद करने की ज़रूरत है, वो सब सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। सो आपको video if you feel the you this video is helpful for you, मतलब आपको वीडियो सही लगता है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल जाए, और इसको लाइक और शेयर करना भी मत भूलिएगा। So that's all about here, and I hope that your day will be good and better. So that's all here, thanks.